Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान मल्टी कलर पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है। फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब देखिए हमारी जो फर्स्ट रो आएगी वो बेस कलर से आएगी, जिस कलर से हमने बॉर्डर बनाया होगा। तो देखिए यहाँ पे हमारा बेस कलर वाइट है, तो हम यहाँ पे फर्स्ट रो को वाइट कलर से बनाएंगे। ये पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। ये एक फंदा उल्टा बुना, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे में हमने पैटर्न डालना है, तो इस फंदे को आगे करेंगे और देखिए यहाँ पे जो इस खाली जगह दिखाई दे रही है, स्पेस दिखाई दे रहा है, इसमें आएंगे ऐसे नीचे और देखिए ये होल दिखाई दे रहा है, इसको छोड़ के ऐसे सेकंड नंबर के होल में हमने सिलाई डालनी है और एक फंदा बना लेना है। ये एक फंदा बनाया और इस फंदे को हम बिना बुने उतार लेंगे, धागा अपनी साइड। फिर देखिए नेक्स्ट हमने एक फंदा बनाना है उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे और नेक्स्ट फंदे में हमने पैटर्न बनाना है। तो इस फंदे को आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में जाएंगे तो फर्स्ट होल को छोड़ के सेकंड वाले होल में हमने सिलाई डालनी है और देखिए ऐसे एक फंदा बना लेना है, एक्स्ट्रा फंदा बनाया और इस फंदे को हम ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा, इस फंदे को आगे करेंगे, फर्स्ट होल को छोड़ के सेकंड होल में सिलाई डालेंगे और देखिए एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और इस फंदे को हम बिना बुने उतार लेंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा, इस फंदे को आगे करेंगे, फिर देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे आएंगे तो फर्स्ट होल को छोड़ के सेकंड वाले होल में, सेकंड वाले होल में हमने सिलाई डालनी है और एक एक्स्ट्रा फंदा बना लेना है। ये देखिए एक फंदा उल्टा और देखिए नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा, एक एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे और इस फंदे को हम बिना बुने उतार लेंगे। एक उल्टा फंदा बुनेंगे, धागा पीछे, फिर एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो फंदा उल्टा आया है वो बैक साइड से देखिए सीधा आएगा, धागा अपनी साइड। फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो हमने एक एक्स्ट्रा फंदा बनाया है और एक बिना बुना फंदा उतारा है, इन दोनों को हमने बैक साइड से एक साथ बुनना है और दो का एक कर लेना है। ये देखिए धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। अब देखिए एक बिना बुना फंदा और एक एक्स्ट्रा फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे, धागा पीछे। देखिए नेक्स्ट फंदा हमने सीधा बुन लेना है, धागा अपनी साइड। फिर देखिए दो फंदे एक साथ बुनेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक बिना बुना फंदा और एक एक्स्ट्रा फंदा, इन दोनों को हमने एक साथ बुन लेना है। ये दो का एक करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, फिर दो का एक कर लेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर ये दो का एक कर लेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। पूरे पैटर्न में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो, अब थर्ड रो में हमारा सेकंड कलर आएगा। तो देखिए अब देखिए यहाँ पे हम सेकंड कलर ऐड कर लेंगे। तो हमारा यहाँ पे सेकंड कलर रेड है, आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। इस पैटर्न को आप किसी भी कलर में बना सकते हैं। ये देखिए, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट हमारा सीधे फंदे में पैटर्न आएगा, तो इस फंदे को आगे करेंगे और देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है, ये फर्स्ट होल को छोड़ के सेकंड होल में हमने सिलाई डालनी है। सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे और एक एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे। फिर इस फंदे को हमने ऐसे बिना बुने उतार लेना है। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा, इस फंदे को आगे करेंगे और देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है इसके सेकंड होल में आएंगे, सेकंड होल में आएंगे, यहाँ पे सिलाई डालेंगे और एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और इस फंदे को हमने बिना बुने उतार लेना है। धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, सेकंड होल में हमने सिलाई डालनी है और इस फंदे को बिना बुने उतार लेना है। एक फंदा उल्टा, फिर देखिए सेकंड होल में सिलाई डालेंगे और इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट हमारा पैटर्न वाला फंदा आ जाता है, इसको आगे करेंगे, फर्स्ट होल को छोड़ के ऐसे सेकंड होल में हमने सिलाई डालनी है और एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। पहला फंदा उतारा, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। अब देखिए एक बिना बुना फंदा और एक एक्स्ट्रा फंदा, ये फ्रंट साइड की तरफ से देखिए एक एक्स्ट्रा फंदा है और एक बिना बुना, इन दोनों को हमने एक साथ बुन लेना है। धागा पीछे, एक फंदा सीधा। फिर देखिए नेक्स्ट हमने ये दो फंदे एक साथ बुनने हैं, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, ये दो का एक कर लेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। फिर देखिए दो का एक करेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर ये दो का एक करेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे, धागा अपनी साइड। फिर देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों से एक फंदा बना लेना है, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा। ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, अब फिफ्थ रो में हमारा फर्स्ट कलर आएगा। तो देखिए यहाँ पे ये पहला फंदा हमने बुन के उतारना है, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा। तो देखिए सेकंड होल में हमने फंदा डाला, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाया और इस फंदे को उतार दिया, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। फिर देखिए नेक्स्ट पैटर्न वाला फंदा आ जाता है, इसको आगे करेंगे, फर्स्ट होल छोड़ के सेकंड होल में सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे और इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी फिफ्थ रो कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो, अब सिक्स रो को हमने सेकंड रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे, धागा अपनी साइड। अब देखिए जो पैटर्न वाले फंदे हैं, एक एक्स्ट्रा फंदा और एक बिना बुना, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपनी सिक्स रो कंप्लीट करेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो, अब सेवन्थ रो में हमारा थर्ड कलर आएगा। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास थर्ड कलर नीला है, आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। देखिए हमने यहाँ पे इस थर्ड कलर को ऐड कर लेना है, ये देखिए। और देखिए सेम प्रोसेस फिर रिपीट करते जाएंगे। ये धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे। और देखिए नेक्स्ट फंदे में हमने पैटर्न डालना है। तो देखिए इस फंदे को आगे करेंगे, फर्स्ट होल को छोड़ के सेकंड होल में हमने ऐसे सिलाई डालनी है, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और इस फंदे को हम बिना बुने उतार लेंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, फिर नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा। तो सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपना सेवन्थ रो कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए हमारे पास जितनी भी ऊन बची होगी हम यही प्रोसेस आगे रिपीट करते जाएंगे और अपने पैटर्न को कंप्लीट करेंगे। और बनके देखिए हमारा पैटर्न, हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.